Hello bachchon, let's read this question and the question says that the shadow of a flagstaff is 3 times as long as the shadow of the flagstaff when the sun rays meet the ground at an angle of 60 degree. Find the angle between the sun rays and the ground at the time of longer shadow. तो आइए बच्चों हम इस क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि जो शेडो है एक फ्लैग स्टाफ की वो थ्री टाइम्स लॉन्ग है as the shadow of flagstaff, जब जो सन रेज हैं वो मीट करती हैं ग्राउंड पर at an angle of 60 degree. तो हमें बताना है कि एंगल जो होगा between sun rays and ground जब लॉन्गर शेडो बनती है तो वो क्या होगा एंगल उस समय। तो बच्चों यहाँ पर जो हम की कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे, की कॉन्सेप्ट यहाँ पर हम यूज़ करेंगे tan theta is equal to perpendicular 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 by base by base. तो यहाँ पर अगर हम बच्चों देखें कि हमारे पास क्या कहा गया है कि हमारे पास यहाँ पर बच्चों जैसा कि हमसे कहा गया है कि हमारे पास जो यहाँ पर एक फ्लैग स्टाफ है, लेट सपोज ये हमारे पास एक फ्लैग स्टाफ है और इसका जो एलिवेशन होता है एक पॉइंट से हमारे पास वो होता है 60 डिग्री। और जब यहाँ पर हमें फाइंड करना है कि जब हमारे पास जो शेडो है वो थ्री टाइम्स होती है इस फ्लैग स्टाफ की, तो हमारे पास यहाँ पर एंगल क्या होगा। तो इसे हम एंगल थीटा मानेंगे बच्चों, थीटा। और यहाँ पर बच्चों हम इसे ए मान लें, इसे बी मान लें और इसे सी मान लें। तो हम क्या कहेंगे यहाँ पर बच्चों, अगर हमारे पास ये जो जब एंगल 60 डिग्री है तो हमारे पास शेडो बनती है एक्स मीटर, और जब हमारे पास ये बच्चों एंगल या फिर हम कहें कि एंगल इंक्रीज करता है तो हमारी शेडो टू एक्स और इंक्रीज कर जाती है, मींस हमारी जो शेडो है वो थ्री टाइम्स हो जाती है ओरिजिनल शेडो के, मतलब थ्री एक्स हो जाती है टोटल। तो यहाँ पर हमें बच्चों यही बताना है कि यहाँ पर जो शेडो है वो जब थ्री टाइम्स होती है तो एंगल जो होगा सन का वो क्या होगा यहाँ पर। तो इसे बच्चों हम हाइट मान लेंगे यहाँ पर एच, हाइट एच मान लें अगर हम यहाँ पर, तो ये क्या होगा हमारे पास, अगर हम यहाँ पर बच्चों ट्रायंगल इसे पॉइंट को हम डी मान लें, इस पॉइंट को हम यहाँ पर डी मान लें, तो अगर हम ट्रायंगल ए बी डी देखें तो यहाँ पर बच्चों हम जानते हैं कि टेन थीटा क्या होता है हमारे पास, परपेंडिकुलर ओवर बेस। तो परपेंडिकुलर क्या है बच्चों यहाँ पर, एच है हमारे पास, मीन्स ए बी, और बेस क्या है, ये है एक्स। और थीटा की वैल्यू क्या है बच्चों हमारे पास यहाँ पर, थीटा है 60 डिग्री, तो टेन सिक्सटी क्या है हमारे पास, एच बाई एक्स। अब हम जानते हैं कि हमारे पास जो टेन सिक्सटी होता है ये हमारे पास इक्वल होता है स्क्वायर रूट थ्री के, तो स्क्वायर रूट थ्री हमारा यहाँ से आ जाएगा बच्चों एच बाई एक्स। तो यहाँ पर बच्चों एक्स जो आएगा हमारा, एक्स आएगा यहाँ से हमारा h by square root three. अब यहाँ पर बच्चों अगर हम दूसरा ट्रायंगल देखें हमारे पास, तो दूसरा ट्रायंगल होगा हमारे पास ट्रायंगल ए बी सी। तो यहाँ पर हमारे पास एंगल जो है वो है थीटा और परपेंडिकुलर क्या है एच। और यहाँ पर बच्चों अगर हम डिस्टेंस देखें तो हमारे पास डिस्टेंस क्या है सी बी के बीच का, वो है थ्री एक्स, तो ये है थ्री एक्स। अब यहाँ पर बच्चों हमें बताना है बेसिकली कि हमारे पास यहाँ पर, यहाँ पर ये थ्री एक्स है बच्चों, थीटा क्या होगा, ये थ्री एक्स है। अब यहाँ से बच्चों अगर हम एच की वैल्यू निकाल लें या यहाँ पर से अगर हम एच की वैल्यू निकाल लें या एक्स की जो वैल्यू है वो पुट करें टेन थीटा वाली वैल्यू में, तो बच्चों एच एक्स की वैल्यू क्या है हमारे पास, एच बाई रूट थ्री, तो टेन थीटा क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर एक्स एच बाई थ्री, और एक्स क्या है बच्चों यहाँ पर हमारे पास h by square root three, यहाँ पर हमने ये वैल्यू यूज़ कर ली है, तो यहाँ से हमारा टेन थीटा आ जाएगा, tan theta is equal to h से एच कैंसिल होगा हमारे पास और ये आ जाएगा one by square root three. और हम जानते हैं कि स्क्वायर रूट थ्री होता है हमारे पास सिक्सटी थर्टी डिग्री, तो थीटा जो है बच्चों वो है हमारे पास थर्टी डिग्री, मीन्स हमारा जो एंगल होगा वो क्या होगा यहाँ पर थर्टी डिग्री। तो यहाँ पर बच्चों हमारा एंगल आ जाएगा थर्टी डिग्री, मीन्स कि जब शेडो थ्री टाइम्स होगी तो हमारे जो सन का एंगल होगा वो होगा thirty degree. I hope you understood it well. Best of luck, thank you.